चार सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचे और इसके किसीबिंदु P पर स्पर्श रेखा खींचे। तो P एक बिंदु है, it means एक स्पर्श रेखा खींचना है हमें। तो क्या करेंगे, सबसे पहले चार सेंटीमीटर का एक चाप ले लीजिए, ले लिए। अब क्या करना है, चार सेंटीमीटर रेडियस का एक वृत्त खींचना है। तो एक वृत्त हम लोग खींच लिए चार सेंटीमीटर त्रिज्या का, ठीक है। केंद्र से एक त्रिज्या भी खींच लीजिए, खींच लिए। अब हमें मालूम है कि वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु वाले त्रिज्या पे लंब होती है, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, इस, इस बिंदु को बिंदु P मान लीजिए, जो कि वृत्त का कोई बिंदु है। इस बिंदु से स्पर्श रेखा खींचेंगे और हमें पता है ना कि ये 90 डिग्री का एंगल बनाती है, तो यहाँ पर एक 90 डिग्री का एंगल बना दीजिए। एक चाप ले लीजिए, चाप लेने के बाद इसे बड़ा छोटा नहीं करना है। पहला चाप 60, दूसरा चाप कितना बनेगा 120, और 60 और 120 वाले पर से रख, बिंदु पर से रख के काट देंगे तो क्या आ जाएगा, 90 डिग्री का एंगल आ जाएगा। तो ये हो गया कंप्लीट, ठीक है, ये हो गया। इसी को हम एक दूसरी विधि से भी बना सकते हैं, वो देखिए, चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त लीजिए। आप एग्जाम में कोई एक ही विधि अप्लाई करेंगे, ये विधि या इस विधि, दोनों में से कोई एक मेथड आप यूज़ कर सकते हैं। क्या कीजिए, आप इस वृत्त पर कोई तीन बिंदु ले लीजिए, कहीं पर भी कोई तीन बिंदु ले लीजिए, तीनों बिंदु को आपस में आप जोड़ दें, ठीक है, जोड़ दिए, ये जुट गया। अब क्या कीजिए, जितना बड़ा ये एंगल है, एक चाप ले लीजिए, जितना बड़ा ये एंगल है उतना ही बड़ा सेम एंगल यहाँ बनाइए। तो एक चाप ले लिए, वही सेम चाप यहाँ भी लेना है, वही सेम चाप यहाँ भी लेना है, ठीक। अब इस चाप को नापिए, ये कितना बड़ा है, ये चाप कितना बड़ा है, ऐसे के, ठीक है। छोटा करने की ज़रूरत है, छोटा कीजिए, ले लिए। उतना ही बड़ा चाप इस पॉइंट पे रख के आप काट दीजिए यहाँ, ठीक। इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाकर एक रेखा खींच दीजिए। तो ये बिंदु क्या हो गया, वृत्त की स्पर्श रेखा हो गई, ठीक है। तो आप इस दोनों में से कोई भी विधि अप्लाई कर सकते हैं इस रचना के लिए, ओके।